हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नई व्लॉग वीडियो में। दोस्तों अभी मैं अपने गांव में आ चुका हूं और अभी दोपहर के बारह बज चुके हैं और मैं गाइज अभी सो रहा था नाश्ता करके, लेकिन बार-बार मम्मी उठा रही थी खाना खाने के लिए तो मैं उठ नहीं रहा था क्योंकि मैं मुंबई गया हुआ था तो वहाँ की मुझे आदत लग चुकी थी लेट तक सोने की। तो अभी मैं वापस एक बार जग गया था, सुबह ही मैं पाँच बजे जग गया था, लेकिन उसके बाद एक घंटे बाद मैं फिर थोड़ा सा काम था, वो काम करने के बाद मैं सो गया। और आप सभी लोगों को तो पता है कि गांव में लोग सोते नहीं हैं। तो गाइज अभी मेरे पास से मेरे दोस्त का फ़ोन आया है कि आओ चलो क्रिकेट खेलते हैं और सभी बच्चे आए हैं। तो कुछ बच्चे आए हैं तो हम लोग चलते हैं मठ पे क्रिकेट खेलने। जो आप लोग हमारे पीछे देख रहे हैं घना जंगल दिख रहा है, इसके बीच में बहुत बड़ा तालाब है, मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था, तो अभी वो भी इस वीडियो में आपको हम दिखाने वाले हैं। और क्रिकेट कहाँ हम लोग खेलते हैं और कौन-कौन से मेरे दोस्त हैं। अभी बहुत कम ही दोस्त हैं क्योंकि बहुत सारे लोग अपने काम में बिजी हैं। फ़िलहाल जितने भी लोग हैं उनका भी वीडियो मैं वहाँ पर चल के दिखाऊंगा। और अभी हम खड़े हैं अपने जो रोड है मेरे गांव से जाता है मठ पे, और वहाँ पे खड़े हैं। और देखिए मेरे पीछे जो है ये मेरा गांव है, ये मेरा गांव है और मेरा घर भी उसी साइड है जहाँ पे वो नीम का पेड़ दिख रहा है, उसके पीछे मेरा गांव है। तो गाइज ये जो लोग आप लोग किनारे किनारे मिट्टी देख रहे हैं, ये अब पक्की सड़क होने जा रही है। ये पहले खड़ंजा हुआ करता है, गांव में खड़ंजा होता है, ईंटें लोग बिछाते हैं। तो फिलहाल ये भी ईंटें बिछी हैं, लेकिन अभी यहाँ काम चालू हो गया है। देखिए बगल में मिट्टी लगाई गई है, थोड़ा सा एक से डेढ़ फुट साइड में बढ़ाया भी गया है। ये अब पीच होने वाली है। तो ये कहीं ना कहीं हमारे गांव के लिए बहुत अच्छी बात है, क्योंकि बहुत कई सालों से मेरा गांव इसी तरह पिछड़े एकदम गांव में शामिल है। मतलब कोई भी काम यहाँ पर नहीं हो रहा था, जो भी प्रधान हो रहा था कोई भी काम नहीं करवा रहा था। तो चलिए हम चलते हैं थोड़ा मठ पे और क्रिकेट का आनंद उठाते हैं। और आज तो बहुत ही ज़्यादा ठंडी है, हवा चल रही है, मतलब धूप हुई थी मॉर्निंग के टाइम में, फिर धूप ही नहीं है और हवा चल रहा है, इसकी वजह से ठंडी लग रही है। तो चलिए दिखाते हैं थोड़ा सा यहाँ का नज़ारा कि कितना अच्छा नज़ारा है और क्या माहौल है यहाँ का। तो गाइज आप लोग का इसी तरह सपोर्ट चाहिए, प्यार चाहिए, तो हमारे इस चैनल पे अपना प्यार दिखाइए, अपना सपोर्ट दिखाइए और इसी तरह की नई नई व्लॉग वीडियो मैं आप लोगों तक पहुंचाता रहूँगा। तो चलिए थोड़ा सा आगे का भी नज़ारा हम लोग देखते हैं। तो गाइज यहाँ पर देखिए जो सड़क बन रही है वो खेत में से मिट्टी निकाला गया है और थोड़ा सा यहाँ पे डेढ़ फुट तक बढ़ा भी दिया गया है। तो और ये जो आप लोग देख रहे हैं ये बरसीन है, जैसे गाय भैंस जिसका भी होता है वो लोग बरसीन इसमें बोते हैं और उसको खिलाते हैं, और वो सब गेहूं बोया हुआ है। तो देखिए ये जब सरसों वरसों बोया गया है, जब वो बड़ा हो जाएगा और उसमें फूल लग जाएंगे तो मेरे गांव का नज़ारा बहुत ही सुंदर हो जाता है। ये देखिए लोग खेत में भी घर बनवाए हैं, मतलब मेरा गाँव उतना बड़ा नहीं है, करीब हम बता दें पचास साठ घर होंगे, वहाँ से लेके और उस कोने तक है मेरा गांव पूरा। और वहाँ पे हम लोग की चमरौटी आ जाती है, आप लोग तो जानते होंगे, जो लोग गांव में रहते हैं वो जानते हैं। तो देखिए वो सब चमरौटी है और ये सब हम लोग का मतलब वो भी हमारे ही गांव में पड़ता है, लेकिन ये अलग-अलग टोला है, ये अलग मोहल्ला है, वो अलग मोहल्ला है। तो अभी देखिए हम चल रहे हैं मठ पे, और कहाँ पे हम लोग क्रिकेट खेलते हैं वो भी हम आपको दिखाते हैं। शहर का जैसे हम लोग इधर ग्राउंड नहीं है कि शहर में ग्राउंड होता है, इधर भी हम लोग ग्राउंड ही है, लेकिन हम लोग उसको परती कहते हैं। देखिए डी राजा का स्थान है, सभी लोग गांव में होता है माता जी का स्थान। तो हम लोग का ये डी राजा जाकिर माता हैं जो हम लोग के गांव को संभालते हैं लोग, और हम लोग बहुत ही श्रद्धा रखते हैं इनके लिए अपने मन में। तो ये देखिए ये है हमारे गांव का तालाब। ये अभी हम आगे से चल के दिखाते हैं कि कितना भयानक है और कितना बड़ा है। मैंने कल की वीडियो में इसी मंदिर का जिक्र किया था। यही वो मंदिर है जहाँ पे बाबा जी रहते थे, लेकिन बाबा जी को मरे हुए काफ़ी साल हो गए हैं। अब यहाँ पे उनके बेटे और उनके पोते रहते हैं, और जो उनके पोते हैं वो अब महंत कर, महंथी करते हैं। जैसे अब वो बाबा का पद संभाल रहे हैं, वो गुरमुख हो चुके हैं, उनकी शादी वगैरह कुछ नहीं होगी, ठीक है। वो ऐसे ही रहेंगे और सबकी सेवा करते रहेंगे। ये है वो मंदिर। लेकिन अभी यहाँ पे उनके माता पिता रह, मतलब रहने लगे हैं, और उन लोगों ने भी गाय वगैरह पाल लिया है। तो देखिए वहाँ पे जो लोग कहते हैं उपली, हम लोग इधर कहते हैं लोग गोईठा, तो वो देखिए वो लोग अपना पाथे होते हैं। और फिर ये आम का पेड़, ये पहले बहुत ही बड़ा बागीचा था, फिलहाल कई सारे पेड़ जो है ना कट चुके हैं क्योंकि वो सूख गए थे इसकी वजह से। यहाँ हम लोग का अखाड़ा होता है पचई में, यहाँ पर अखाड़ा खाना जाता है और वहाँ पर लोग लड़ते हैं और छोटे-छोटे बच्चों को लड़ाया जाता है, फिर उनको चॉकलेट वगैरह दिया जाता है। और यहाँ हम लोग कबड्डी खेलते हैं पचई के टाइम पर। और सामने प्राइमरी स्कूल है जहाँ पर गांव के छोटे-छोटे बच्चे पढ़ते हैं। और ये देखिए ये है वो तालाब, ये तालाब है और इसमें बहुत ही बड़ी-बड़ी मछलियाँ हैं और बहुत ही मज़ा आता है इस तालाब में गर्मी के टाइम में नहाने पर। देखिए अब ये तालाब चारों तरफ से, जैसे कह लीजिए कि एक छोटा सा जंगल चारों तरफ से घिरा है, बीच में तालाब है और यहाँ से ऐसे किनारे से उस चारों तरफ ये तालाब घिरा हुआ है। और इसमें जाने से भी डर लगता है क्योंकि बहुत ही घना है अंदर। तो यही वो तालाब है और इसमें बहुत ही बड़ी-बड़ी मछलियां हैं। तो देखिए सामने ये प्राइमरी स्कूल है, प्राथमिक विद्यालय हम लोग के गांव का। तो इसमें बच्चे पढ़ भी रहे हैं। देखिए कुछ बच्चे वहाँ बाहर बैठे हुए हैं धूप में और मैडम लोग पढ़ा भी रही हैं। तो गाइज ये है वो प्राथमिक विद्यालय। यहाँ पर देखिए बच्चे बाहर बैठ के पढ़ भी रहे हैं और मास्टर साहब लोग धूप का आनंद ले रहे हैं और बच्चों को पढ़ा भी रहे हैं। और हम इसी पिच की बात कर रहे थे, देखिए यहाँ पे क्रिकेट होने लगा है।
लेकिन दोस्तों मुझे नहीं लगता है कि ये क्रिकेट हो पाएगा, क्योंकि बहुत ही कम बच्चे यहाँ पर आए हुए हैं। बहुत सारे लोग कहीं काम से गए हैं और बहुत सारे लोग अपनी खेती बाड़ी का काम देख रहे हैं, गेहूं के खेत में पानी चला रहे हैं। तो देखिए कितने कम बच्चे यहाँ पर हैं।
तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि बहुत कम बच्चे हैं और ये लोग क्रिकेट मन से नहीं खेल रहे हैं, क्योंकि जब तक दोनों तरफ की टीम मजबूत नहीं होती है तब तक अच्छे से गेम नहीं हो पाता है। तो गाइज यहाँ पर देखिए जो हम लोग का फील्ड है जहाँ पर हम लोग क्रिकेट खेलते हैं, कि क्या यहाँ का नज़ारा है। इसको हम लोग किसी तरह से जला के और पिच बना के खेलते हैं, लेकिन ये गेम यहीं पर समाप्त हो चुका है।
तो गाइज क्रिकेट खेलने तो मैं गया, लेकिन वहाँ पे काफ़ी कम बच्चे थे, तो इसकी वजह से हम लोगों ने कहा कि चलो तब कल से खेला जाएगा। सभी बच्चों को बता दिया जाएगा कि इतने बजे से क्रिकेट खेलने चलना है, तो हम लोग चीनी मिल पे जाएंगे खेलने या यहाँ पर खेलेंगे, क्योंकि मैच हुआ नहीं, क्योंकि ज़्यादा बच्चे नहीं रहते हैं तो मज़ा भी नहीं आता है। तो इसकी वजह से मैं सभी लोग अपने अपने घर पे चले गए। तो मैंने आपको यहाँ पर जो भी चीज़ें थी, प्राइमरी स्कूल था, मंदिर था, और मेरे गांव का जो पोखर है, पोखरा लोग कहते हैं, बहुत सारे लोग तालाब कहते हैं, उसको दिखा दिया है। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं अभी भी मेरे गांव में और आसपास के इलाकों में, जैसे कई सारे बहुत ही फेमस फेमस मंदिर हैं जहां पर लोग मानते हैं उनको, काफ़ी दूर दराज से श्रद्धालु लोग आते हैं। तो आपको सब कुछ दिखाऊंगा, तो आप लोग हमारे चैनल के साथ इसी तरह से बने रहिएगा और अपना प्यार दिखाइए, सपोर्ट दिखाइए। क्योंकि क्या होता है कि लोग तो ए, मतलब शहरों का, अलग-अलग जगहों का सब कुछ वीडियो दिखाते हैं, लेकिन गांव का बहुत सारे कम लोग एक्सप्लोर करते हैं, वीडियो बनाते हैं, क्योंकि उनको लगता है कि यार लोग क्या कहेंगे कि गांव में ऐसे होता है वैसे होता है। यार हम लोगों का जन्म स्थान है, जो लोग भी शहर में बाहर गए हैं वो लोग गांव से ही गए हैं। गांव में सबसे बढ़िया जीवन जीने का एक जरिया मिल जाता है। यहाँ पर इतने अच्छे, मतलब इतने बड़े-बड़े पेड़, इतना अच्छा मौसम, सुहाना मौसम, कई तरह के लोग मिलते हैं, गांव का अपना यहाँ पर यादें होती हैं। तो गाइज मैं आपको इस चैनल के माध्यम से बहुत कुछ दिखाने वाला हूँ, बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें दिखाने वाला हूँ जो गांव में होता है और बहुत सारे लोग नहीं जानते हैं। गांव में बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें होती हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो को यहीं पर ख़त्म करते हैं। जल्द ही मिलते हैं आपके साथ एक नए व्लॉग वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।